Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग तैयारी कर रहे हैं CGTET exam की, उसमें मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन देखने से तो दोस्तों बहुत कठिन लगता है, लेकिन वो बहुत होता सरल है। तो उसी तरीके क्वेश्चन को हम लोग बहुत शॉर्टकट तरीके से समझने के लिए करेंगे तैयारी इस वीडियो में। तो दोस्तों, ये इस वीडियो का आठवां पार्ट है। अगर आप मेरे पूरे सात पार्ट नहीं देखे तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जा करके आप जो है उस वीडियो को देख सकते हो। दोस्तों, इसमें मैं ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको आप जो है मात्र 25 से 30 सेकंड के अंतर्गत आप जो है क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ऑन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
दोस्तों पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात क्रमशः चार अनुपात पाँच में है, प्रत्येक संख्या में 25 घटाने से तो अनुपात कितना होता है, तीन अनुपात चार हो जाता है। तो हमें किसका निकालना है, दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। दोस्तों इसमें जो अनुपात दिया है कितने अनुपात में दिया है, चार अनुपात पाँच के अनुपात में दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन क्या हो रहा है, दोनों प्रत्येक संख्या में क्या कर देते हैं, पच्चीस घटा देते हैं, तो मिलने वाला अनुपात कितना हो जाता है, तीन अनुपाते चार के अनुपात में ये हो जाता है। तो हमें किसका मान निकालना है, दूसरी जो संख्या है उसका मान निकालना है। दोस्तों अगर आप इसको एक्स वाई मान करके अगर इसको सॉल्व करते हो तो बहुत लंबा जाएगा और समय भी अधिक लगेगा। अगर इसको एक्स वाई मानकर अगर बनाते हो तो आप इसको कैसे बनाओगे दोस्तों, ये बनेगा आपका फोर एक्स अपॉन आ जाएगा फाइव एक्स। अब इन दोनों में क्या करोगे आप, पच्चीस को घटा दोगे, minus twenty five upon minus twenty five equal to इन दोनों का रेशियो कितना आ रहा है, थ्री अपॉन फोर, तो थ्री अपॉन फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है दोस्तों आप इसको पक्षांतर करके एक्स का मान निकालोगे, एक्स का मान निकालने के बाद आप उसको जो है यहाँ पास मान निकालोगे, किसमें गुणा कर दोगे, ये दूसरा अनुपात दिया है उसमें, तो इतना सॉल्व करोगे तो तब तक जो है दोस्तों काफ़ी समय हो जाएगा। तो इसको दोस्तों कॉमर्स क्वेश्चन को समझिए, उसके अकॉर्डिंग जो है हम लोग इसका आंसर निकालते हैं। तो देखिए चलिए, इसमें जो अनुपात दिया गया है, कौन सा अनुपात दिया गया है, चार अनुपात पाँच दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन उसमें दोनों में कितना घटा दिया जाता है, पच्चीस घटा दिया जाता है, तो नया अनुपात कितना मिलता है हमें, तीन अनुपात चार के अनुपात में मिलता है। जब कितना घटाते हैं, पच्चीस घटा दिया जाता है। लेकिन अगर हम लोग केवल अनुपात को देखें तो कितना अनुपात में कमी हो रहा है इसमें, जब पच्चीस घटाते हैं तो चार से कितना हो गया, तीन हो गया, और पाँच से कितना हो गया, चार हो गया। इन दोनों के बीच जो है कितने अनुपात का कमी हो रहा है, एक एक अनुपात की कमी हो रहा है। तो कितना घटाए हैं, पच्चीस घटाए हैं, तो कितने अनुपात की कमी हो गई है, एक अनुपात। तो दोस्तों हम लोग ये कह सकते हैं कि एक अनुपात जो है वो कितने के बराबर है, वो है पच्चीस के बराबर है, ठीक है। एक जो अनुपात है वो कितने के बराबर है, लेकिन प्रश्न में ये बोला गया है कि दूसरी संख्या ज्ञात करना है, और दूसरी जो संख्या है वो कितना अनुपात में है, पाँच के अनुपात में है। तो यदि एक अनुपात जो है वो कितने के बराबर है, पच्चीस के बराबर है, तो पाँच अनुपात जो है वो कितने के बराबर हो जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस जो है क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, एक सौ पच्चीस जो है बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों आप जो है सरल तरीके से क्वेश्चन को समझिए, उसके अकॉर्डिंग जो है दोस्तों आप उसको सॉल्व कीजिए। अगर नहीं जो बनता है अगर शॉर्टकट इस मेथड से, तो आप जो है एक्स वाई मान करके बना सकते हो, पर क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, सॉल्व जरूर करना है, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन जो है आपको समझ आ गया होगा। अगर इस तरीके का प्रश्न अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप जो है दोस्तों जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सरल है, औसत से संबंधित है। प्रश्न देख लेते हैं। ए तथा बी का औसत आय दो सौ रुपये है, सी तथा डी की औसत आयु आय जो है दो सौ पचास रुपये है, तो ए बी सी तथा डी की औसत आय कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो दोस्तों कितने व्यक्ति हैं, चार व्यक्ति हैं। कौन है आपका, ए बी सी और डी, ये चार व्यक्ति हैं। लेकिन उनमें से क्या हो रहा है, ए और बी की जो औसत आयु है कि आय कितना है दोस्तों, दो सौ है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, A plus B upon two equal to ये हो जाएगा टू हंड्रेड। अगर इन दोनों की बात करें तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, योग जो है दो दूनी क्या हो जाएगा चार, तो मतलब चार सौ जो है इन दोनों का क्या होगा, आय, आय का जो है योग हो जाएगा। चार सौ रुपये दोनों मिलके जो है कमाते हैं, दोनों कमाते हैं, उनका योग कितना है चार सौ है। उसी तरीके से सी और डी का आय कितना है, औसत आय दो सौ पचास है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, C plus D upon two equal to दो सौ पचास, ठीक है। तो हम जब भी क्या होता है औसत, औसत बराबर क्या होता है दोस्तों, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या, तो इसमें दो दो करके दिया हुआ है तो दो दो करके हम लोग इसको निकालिए। C plus D upon two equal to ये हो गया ढाई सौ। अब क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, तो हमें किसका मान निकलेगा, सी प्लस डी के आय का योग जो है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ढाई दूनी ढाई सौ दूनी क्या हो जाएगा पाँच सौ, ठीक है। कितना मिला पाँच सौ। तो ए और बी का जो है कुल आय कितना है चार सौ है, सी प्लस डी किए तो इन दोनों का जो योग का आय कितना है पाँच सौ है। तो हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिलेगा, कुल आय ए बी सी डी इन सभी का कुल आय कितना मिलेगा चार सौ और पाँच सौ जब जोड़ते हैं तो कितना आएगा दोस्तों, वो आएगा नौ सौ रुपये। तो ए बी सी डी की कुल आय कितना है नौ सौ रुपये है, ठीक है। तो कुल आय कितना आया नौ सौ रुपये, लेकिन हमें क्या निकालना है, सभी का औसत निकालना है। तो आंकड़ों का योग कितना आया नौ सौ आया, और आंकड़ों की संख्या कितना है ए बी सी डी, तो कुल कितना है चार है। तो क्या कर देते हैं इसको चार से भाग दे देते हैं, ठीक है ना। ये हो जाएगा चार दूनी हो जाएगा आठ बचा एक, फिर क्या हो जाएगा चार दूनी आठ बचा दो, तो क्या हो जाएगा चार पंचे बीस, तो क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस जो है दोस्तों ये इसका औसत आय होगा। और दो सौ पच्चीस कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो दोस्तों डेफिनेटली इस तरह के क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो आप जो है सही सही आंसर में टिक लगाओगे, ठीक है। तो प्रश्न जो इस बहुत ही सिंपल था, ए और बी जो है उसका औसत आयु की आय जो है 200 दिया है, सी और डी का जो है औसत आय कितना दिया है 250। तो इसका पहले कुल आय निकाल लेते हैं, कुल आय निकालने के पश्चात दोनों को जोड़ देंगे और ए बी सी डी का जो है औसत निकालेंगे। कुल आय हमें जो मिला वो कितना मिला 900, और जो है आंकड़ों का योग हो गया और औसत आंकड़ों की संख्या बटे क्या हो जाएगा आंकड़ों की संख्या, तो बटे में कितना हो जाएगा चार। तो इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा 225 आ जाएगा, जो कि क्या है सी इस ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। दोस्तों इसी तरीके का क्वेश्चन जो है पाने के लिए अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी भिन्न के अंश तथा हर में से प्रत्येक में दो जोड़ने पर कितना मिलता है, दो बट्टे सॉरी तीन बटे पाँच प्राप्त होता है। मूल भिन्न क्या है? तो हमें क्या करते हैं, इस तरीके का प्रश्न जब भी हमारे सामने आता है तो हम लोग क्या कर लेते हैं, सबसे पहले मान लेते हैं एक्स अपॉन वाई जो है वो संख्या है, उसके बाद हम लोग प्रत्येक में दो जोड़ देते हैं, क्या हो जाएगा x plus two y plus two, तो मिलने वाला जो भिन्न जो है वो क्या हो जाएगा तीन अनु तीन बटे पाँच या तीन अनुपात पाँच हो जाएगा। तो इस तरीके से करते हैं और एक्स वाई का मान निकालते हैं। तो हमको ऐसा नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। इस तरीके का क्वेश्चन जब भी पूछा जाए तो हमें ऐसा नहीं करना है। तो इसके लिए हम लोग जो मेथड यूज़ करते हैं वो कौन सा है, अगर आप मेरा वीडियो लगातार देखते हो तो हम इसके लिए यूज़ करेंगे गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ करेंगे, ठीक है, जिससे हमारा जो आंसर जो है फटाक से आ जाएगा। तो पहला ऑप्शन को हम लोग इसको सेटिस्फाई कर लेते हैं। पहला ऑप्शन जो है मान लो वो मूल भिन्न जो कौन सा है एक बटे दो है, अगर इसके अंश और हर में कितना जोड़ देते हैं दो जोड़ देते हैं, तो क्या हो जाएगा दोस्तों one plus two upon two plus two, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो और एक हो गया तीन बटे क्या हो जाएगा तीन बटे चार। तो ये आ रहा है क्या दोस्तों तीन बटे पाँच के फॉर्म में आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा ऑप्शन गलत हो जाएगा। उसी तरीके से दूसरा ऑप्शन है उसको देख लेते हैं। एक में हम लोग क्या कर देते हैं दो जोड़ देते हैं और नीचे में भी क्या कर देते हैं दो जोड़ देते हैं प्रश्न के अकॉर्डिंग, क्योंकि प्रश्न में ही बोला गया है कि भिन्न के अंश और हर में कितना जोड़ना है दो जोड़ना है। तो यहाँ पास क्या आ जाएगा दो और एक हो गया तीन बटे तीन और दो क्या हो गया पाँच, तो यहाँ पास देखो तीन बटे पाँच आ रहा है दोस्तों, तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर जो है एक बटे तीन आएगा। अन्य कोई ऑप्शन को भी एक बार चेक कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा कंफर्म हो जाएगा कि ये ऑप्शन जो है सही है। तो इसमें क्या करेंगे तीन में अगर हम लोग दो जोड़ते हैं और नीचे में भी क्या कर देते हैं दो जोड़ देते हैं, तो तीन दो क्या हो गया ऊपर में पाँच आ गया और नीचे में कितना आया चार आया, जो क्या है गलत है। उसी तरीके से डी ऑप्शन को देख लेते हैं, दो में क्या कर देते हैं फिर से दो जोड़ते हैं और बटे में भी सात में भी क्या कर देते हैं दो जोड़ते हैं, तो दो दूनी हो गया चार और बटे सात जो है दो, ये हो गया नौ। तो ये आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है। तो कौन सा ऑप्शन में आ रहा है दोस्तों, बी ऑप्शन में आ रहा है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। अधिकतर में क्या करना, जब भी क्वेश्चन सॉल्व करो अगर ऑप्शन जो में से आंसर मिल जाता है तो आगे का ऑप्शन जो है आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन दोस्तों जब भी सॉल्व करते हैं तो मन में ये शंका होती है क्या अन्य ऑप्शन भी हो सकता है, तो एक बार चेक कर लीजिएगा अगर आपके पास समय है तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है दोस्तों इस तरीके का प्रश्न आएगा तो गो टू ऑप्शन मेथड से आप इसको सॉल्व कीजिएगा ताकि आपका जो है बहुत ही कम समय में आपका आंसर आ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दो संख्याओं का गुणनफल जो है पाँच सौ छिहत्तर है, यदि इसका लघुत्तम समापवर्त एक सौ चौवालीस है तो इसका महत्तम समापवर्त क्या होगा।
इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाता है दोस्तों तो आपके लिए एक फार्मूला आपको हमेशा दिमाग में रखना, और फार्मूला जो है बहुत ही सरल है। तो इसके लिए जो एक फार्मूला होती है वो क्या है, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्त गुणा महत्तम समापवर्त। ठीक है, तो दोस्तों जब भी क्या होगा, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्त गुणा महत्तम समापवर्त। तो दोस्तों इसमें पहली संख्या और दूसरी संख्या का ऑलरेडी गुणा करके ऊपर में दिया हुआ है, प्रश्न में कितना दिया है पाँच सौ छिहत्तर। तो इन दोनों की जगह हम लोग क्या कर देते हैं, पाँच सौ छिहत्तर लिख देते हैं। ठीक है, बराबर लघुत्तम का मान कितना दिया है, लघुत्तम समापवर्त का मान दिया है एक सौ चौवालीस, तो इसके जगह हम लोग क्या लिख देते हैं, एक सौ चौवालीस लिख देते हैं। उसी तरीके से हमें किसका मान निकालना है, महत्तम समापवर्त का मान निकालना है, तो क्या कर देते हैं, इसको क्वेश्चन मार्क लिख देते हैं। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो ये पाँच सौ छिहत्तर बराबर एक सौ चौवालीस गुणा क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क जो है हमारा महत्तम समापवर्त, जिसको हमको क्या करना है, मान निकालना है। तो जब दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे तो ये एक सौ चौवालीस कहाँ आ जाएगा, बटे में आ जाएगा। तो एक सौ छिहत्तर बटे ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस। तो हम लोग क्या कर देते हैं, इसको डिवाइड कर देते हैं। तो कितने से जाएगा दोस्तों, पहले हम लोग इसको दो से भाग देकर देखते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा दो दूनी हो जाएगा चार, बचा एक, दो अट्ठे हो गया सोलह, फिर एक बचा, फिर क्या हो जाएगा दो अट्ठे सोलह। जब इसको भाग दिए तो नीचे का तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सात दूनी हो जाएगा चौदह और ये हो जाएगा दो दूनी हो जाएगा चार। ठीक है, तो बहत्तर दूनी क्या हो जाएगा एक सौ चौवालीस। तो ये फिर से दो से जा रहा है तो क्या करेंगे, फिर इसको भाग देते हैं तो क्या हो जाएगा ये दोस्तों, जब इसको भाग देंगे तो दो एक कम दो, दो चौके आठ, फिर क्या हो जाएगा दो चौके आठ। उसी तरीके से नीचे का भाग देंगे तो क्या हो जाएगा दो तिया छः, एक बचा तो क्या हो जाएगा दो छः का बारह। ठीक है ना, तो इस तरीके क्या हो जाएगा, फिर अगर इसको दो से भाग देते हैं तो दो से फिर से भाग देंगे तो क्या आएगा दोस्तों, ये हो जाएगा सात दूनी चौदह और उसी तरीके से हो जाएगा मतलब दो सत्ते चौदह और ये हो जाएगा दो दूनी चार, और फिर से इसको भाग देंगे तो क्या हो जाएगा दो एक कम दो बचा एक, और ये हो जाएगा फिर दो अट्ठे सोलह। ठीक है, अठारह कम अठारह अठारह छत्तीस, अठारह तिया चौवन और अठारह चौके बहत्तर। तो अठारह से इसको पूरा भाग देते हैं, अठारह चौके बहत्तर, तो चौ चार जो जो चार जो है इसमें आंसर आ रहा है। और चार जो है दोस्तों कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों मैंने काटने का जो तरीका है फुल तरीके से आपको बताया है, इसलिए क्योंकि जो है आप जो है एग्जाम में आता है तो काटने में ही ज़्यादा तकलीफ हो जाती है, अधिक समय लग जाता है, इसलिए मैं इसको काट के बताया। तो सी ऑप्शन जो है दोस्तों चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये प्रश्न एक बार जो है फिर से आपको बताऊंगा तो आप जो है समझ ही गए होंगे। तो चलिए इसको बारे में एक बार फिर से बता देता हूँ। फार्मूला आपको याद रखना है, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। ठीक है, पहली संख्या ले लेते हैं और गुणा दूसरी संख्या बराबर आपका लघुत्तम समापवर्त गुणा महत्तम समापवर्त। तो दोस्तों एग्जाम में जो है इन चारों में से ही प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें से एक क्वेश्चन जो है मिस जो है एक का मान जो है मिस रहता है। जैसे इसमें पूछ सकता है पहले संख्या का मान, दूसरी संख्या का मान, लघुत्तम समापवर्त पूछ सकता है जिसमें, और इसमें पूछा है महत्तम समापवर्त। तीन मान दिया रहेगा, उसमें से हमें एक का मान निकालना रहेगा। तो हम कैसे निकालेंगे, इसमें मान को पुट कर देते हैं, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्त गुणा महत्तम समापवर्त। तो इसमें क्या करेंगे, पहली संख्या और गुणा दूसरी संख्या का मान दिया हुआ है तो इसको लिख देते हैं पाँच सौ छिहत्तर और लघुत्तम समापवर्त का मान हमारे हमारे पास दिया हुआ है एक सौ चौवालीस, तो एक सौ चौवालीस गुणा महत्तम समापवर्त निकालना है तो ये हो जाएगा क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पास लिख पक्षांतर करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ चौवालीस। जब इसको आप दो से काटोगे तो ये कट जाएगा दोस्तों, चार बार में कट जाएगा, एक सौ चौवालीस चौके पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। तो ये चार जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा।
भात ला थारी में खाबे।
दोस्तों मुझसे ये पूछा जाता है कि ये सर आप कौन सा बुक का क्वेश्चन उठाते हो और कहाँ से पढ़ता पढ़ाते हो। तो दोस्तों इस ये जो है मैथमेटिक्स का क्वेश्चन जो है मैं शारदा प्रकाशन की जो है उस बुक से आपको पढ़ाता हूँ, उसका अंकगणित है, उसको आप जो है खरीद सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है दोस्तों, वहाँ से आप इसको आसानी से परचेस कर सकते हो कम रेट में, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो को पूरा देखे इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ओल्ड क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, मैंने इसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना करके रखा है, वहाँ पास से भी आप उसको देख सकते हो। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद।